नमस्कार, मैं पूनम त्रिवेदी, अनुदेशक, राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज, लखनऊ। आज मैं आप लोगों को व्यवसाय TRNER की पाठ्यचर्या के विषय सैद्धांतिक की पाठ्यचर्या में अंकित प्रसंग SPLIT BEARING तथा FIXTURE पर प्रशिक्षण प्रदान करूँगी। बियरिंग किसी घूमने वाली मशीन के पार्ट को संभालने के लिए बियरिंग का प्रयोग किया जाता है। बियरिंग एक ऐसी यांत्रिक युक्ति होती है जो मशीन के दो या दो से अधिक भागों के बीच कम से कम घर्षण के साथ सापेक्ष गति की सुविधा प्रदान करती है। दो घूमने वाले, जो भी दो घूमने वाले पार्ट्स होते हैं उनके बीच में बियरिंग को हम लगाते हैं, जिससे कि उनके बीच में घर्षण कम उत्पन्न हो तथा मोशन को ट्रांसमिट किया जा सके। बियरिंग दो प्रकार की होती हैं। अगर बियरिंग को क्लासीफाई किया जाए तो मेन, मेनली ये दो प्रकार की होती हैं। एक फ्रिक्शन बियरिंग होती है और दूसरी एंटी फ्रिक्शनल बियरिंग होती है, यानी कि घर्षण बियरिंग और घर्षण रोधी बियरिंग। घर्षण बियरिंग में सरफेस कांटेक्ट होता है, जबकि घर्षण रोधी बियरिंग में पॉइंट कांटेक्ट होता है। घर्षण बियरिंग क्या होती है? जब बियरिंग और शाफ्ट दोनों के बीच में सरफेस कांटेक्ट हो, यानी कि दोनों की सतह आपस में मिल रही हो, तो इस प्रकार की बियरिंग को घर्षण बियरिंग कहते हैं। इन बियरिंग में क्योंकि ये दोनों सतह आपस आपस में मिलती हैं, इसलिए इनमें घर्षण ज़्यादा उत्पन्न होता है, जिसको कम करने के लिए प्रॉपर कूलेंट या लुब्रिकेंट, सॉरी लुब्रिकेंट का प्रयोग किया जाता है। जबकि घर्षण रोधी जो बियरिंग होती हैं उनमें घर्षण, उनमें शाफ्ट और बियरिंग दोनों के बीच में पॉइंट कांटेक्ट होता है, क्योंकि इनमें रोलर्स लगे होते हैं तो इसमें सरफेस कांटेक्ट ना होकर पॉइंट कांटेक्ट होता है, और पॉइंट कांटेक्ट होने के कारण बियरिंग और शाफ्ट के बीच में घर्षण कम लगता है और इस कारण यह बियरिंग ज़्यादा प्रयोग की जाती हैं। SPLIT BEARING, आज का टॉपिक है SPLIT BEARING. SPLIT BEARING का प्रयोग वहाँ करते हैं जहाँ पर गोलीय बियरिंग को बदलने में असुविधा होती है या उसे लगाने में असुविधा आती है, इस, इसलिए हम SPLIT BEARING का प्रयोग करते हैं। SPLIT BEARING दो भागों में बटी होती है, चित्र में दर्शाया गया है, दो भागों में बटी होती है या दो पार्ट्स में होती है। इस कारण इसे आसानी से किसी भी शाफ्ट पर फिट किया जा सकता है तथा इसको निकाला जा सकता है।
यह बियरिंग प्रयोग करने से डाउन टाइम, मशीन और प्लांट का डाउन टाइम कम हो जाता है। मशीन और प्लांट का डाउन टाइम की अगर बात करें तो यह टाइम जिस समय मशीन के खराबी के कारण प्रोडक्शन कार्य रुका होता है, प्रोडक्शन रुका होता है, उसे मशीन का डाउन टाइम कहते हैं। क्योंकि यह बियरिंग को ईजिली मशीन पे शाफ्ट पे फिट कर सकते हैं, उसको निकालने में आसानी होती है और इसको फिट करने में भी आसानी होती है। यह जल्दी फिट हो जाती हैं दोनों पार्ट्स क्योंकि इसके अलग-अलग होते हैं, तो इस और इनका अलाइनमेंट भी सही होता है, तो इस इसलिए SPLIT BEARING के प्रयोग से डाउन टाइम कम होता है तथा मशीन का प्रोडक्शन कार्य भी बढ़ जाता है। मशीन अगर SPLIT BEARING की बात की जाए तो इन बियरिंग को कास्ट आयरन के प्लम्बर ब्लॉक में फिट किया जाता है। कास्ट आयरन के हाउसिंग या प्लम्बर ब्लॉक में इनको फिट किया जाता है। यह बियरिंग्स दिखाई गई हैं चित्र में। ये दो भाग में होती हैं। फर्स्ट अंदर का पार्ट पार्ट को हम इनर रेस बोलते हैं, उसके ऊपर क्लैंपिंग रिंग लगाते हैं। इनर रेस के ऊपर क्लैंपिंग रिंग होती है, उसके ऊपर केज और रोलर असेंबली लगी होती है। रोलर असेंबली का काम होता है फ्रिक्शन को कम करना। फिर आउटर रेस को फिट करते हैं, उसके बाद सीलिंग करते हैं, सीलिंग को हाउसिंग में फिट करके फिर इस बियरिंग को शाफ्ट पर लगाते हैं। तो इस प्रकार से यह बियरिंग दो दो सतह दो पार्ट्स में बनी होती है और इसे कास्ट आयरन के प्लम्बर ब्लॉक में फिट करते हैं और ये ईजिली किसी भी शाफ्ट पर फिट की जा सकती है। SPLIT BEARING के प्रकार। SPLIT BEARING मेनली दो प्रकार की होती है, एक फ्लैंज प्रकार होती है और दूसरी समांतर प्रकार। फ्लैंज SPLIT BEARING में बियरिंग के किनारे उभरा हुआ पार्ट होता है, यानी कि कॉलर लगी होती है। इस प्रकार की बियरिंग पहले पीतल के बनाए जाते थे जिनमें जर्नल स्वतंत्र तरीके से घूमता था। यह बियरिंग पीतल के बनते थे जिनमें जर्नल, जर्नल यानी कि जो शाफ्ट अंदर होता है बियरिंग के अंदर, उसको हम जर्नल बोलते हैं, जिस शाफ्ट पर बियरिंग लगी होती है। तो बियरिंग के अंदर जर्नल स्वतंत्र तरीके से घूमता है। इस तरह के बियरिंग पर वाइट मेटल या बेबिट मेटल की लाइनिंग करके इन्हें कार इंजनों में प्रयोग किया जाता था। फ्लैंज प्रकार की बियरिंग को के ऊपर वाइट मेटल या बेबिट मेटल की लाइनिंग करके कार इंजनों में प्रयोग किया जाता है। सेकंड है समांतर प्रकार, समांतर या पैरेलल बियरिंग, SPLIT BEARING. इस प्रकार के बियरिंग में एक स्टील शेल होती है जिस पर वाइट मेटल या किसी अन्य मिश्र धातु की लाइनिंग की जाती है। इसमें इसके किनारे पर उभरे नहीं होते, इसमें कॉलर्स नहीं लगी होती हैं। देख रहे हैं आप चित्र में, ये है फ्लैंज बियरिंग है और ये समांतर बियरिंग है। समांतर बियरिंग या यह एक स्टील सेल, इसमें एक समांतर प्रकार के बियरिंग में स्टील सेल होता है जिस पर वाइट मेटल की लाइनिंग की जाती है। यह एक गोलाकार बाह्य खोल होता है जो सही तरीके से कनेक्टिंग रॉड पर फिट किया जाता है। इसे हम पतली दीवार की बियरिंग भी कहते हैं। समांतर प्रकार की बियरिंग को पतली दीवार की बियरिंग भी कहा जाता है। SPLIT BEARING को पकड़ना। SPLIT BEARING को हम कैसे शाफ्ट पर पकड़ते हैं या कैसे उसको फिक्स करते हैं, ये देखते हैं। SPLIT BEARING को सेट करने का तरीका सभी सभी बियरिंग्स को सेट करने का तरीका एक ही जैसा होता है, चाहे उनका कुछ भी साइज़ हो। अगर सिंगल SPLIT BEARING को सेट करने के लिए हम आ, हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत होती है, तो बियरिंग असेंबली बियरिंग असेंबली है ये और ये फुल असेंबली है। बियरिंग असेंबली की बात करें, सिर्फ बियरिंग की बात करें तो यह इसमें कौन कौन से पार्ट्स होते हैं। फर्स्ट होता है inner race, clamping ring, cage, outer race. यह दो पार्ट में होता है। दो इसके इनर रेस होंगे, क्लैंपिंग रिंग होगी, केज होगा, नीचे भी यही होगा और आउटर रेस होगा। सब अगर फुल असेंबली की बात करेंगे तो फुल असेंबली में नीचे वाले पोर्शन को सपोर्ट कहते हैं, इसे सपोर्ट या पेडेस्टल बेस बोलते हैं। इसके ऊपर हाउसिंग को फिट किया जाता है। नेक्स्ट ये पोर्शन हाउसिंग है या इसे कार्ट्रिज बोलते हैं। फिर बियरिंग असेंबली लगती है, जो ये बियरिंग असेंबली यहाँ बताई गई है, इसको इन दोनों हाउसिंग के बीच में फिट करते हैं इस असेंबली को। बियरिंग असेंबली के बाद दूसरी ऊपर एक और हाउसिंग लगती है और उसके ऊपर पेडेस्टल कैप लगाकर, नट बोल्ट लगाकर हम इसे फिट कर देते हैं। तो अगर हमें किसी शाफ्ट पर SPLIT BEARING को फिट करना होगा तो हम सबसे पहले शाफ्ट के ऊपर इनर रेस को फिट करते हैं। इनर रेस इनर रेस को हम शाफ्ट पर फिट करते हैं। अगर ये कोई शाफ्ट है तो इस पर हम पहले इनर रेस को फिट करेंगे। ये शाफ्ट है मान लीजिए, इस पर हम इसके ऊपर इनर रेस को फिट करते हैं, क्योंकि ये दो पार्ट में होता है तो ये हाफ हाफ करके हम फिट करते हैं। आधा पार्ट इनर रेस का पहले फिट करते हैं शाफ्ट पर, फिर उसी के ऊपर दूसरा पार्ट अलाइनमेंट में रखकर फिट करते हैं। जब हम बियरिंग को फिट कर रहे होते हैं तो हमें ये चीज़ ध्यान में रखना होता है कि जब दोनों पार्ट्स, एक इनर रेस का ये हाफ पोर्शन और इनर रेस का सेकंड हाफ पोर्शन, ये दोनों ही सीध में होने चाहिए, यानी कि ये दोनों एक दूसरे को ऊपर सीध में फिट होने चाहिए। बियरिंग को फिट करते समय दोनों इनर रेस के ज्वाइंट पॉइंट कांटेक्ट में होने चाहिए, अलाइनमेंट में होने चाहिए, सीध में होने चाहिए। फिर इसके ऊपर क्लैंप रिंग को लगा करके इनर रेस को टाइट करते हैं। इनर रेस टाइट करने के बाद उसमें केज केज यानी कि रोलर असेंबली, यहाँ पर एक रोलर असेंबली लगी होती है इनर रेस के ऊपर, उस रोलर असेंबली को फिट करते हैं। उसके बाद रोलर असेंबली फिट करने के बाद में दोनों साइड में रोलर असेंबली फिट कर लेते हैं। फिर आउटर रेस को रोलर असेंबली के ऊपर फिट किया जाता है। आउटर रेस जो ये दिखाया गया है आउटर रेस, इसको हम रोलर असेंबली के ऊपर इस प्रकार से फिट करते हैं। रोलर असेंबली के ऊपर इस प्रकार से फिट करते हैं और हाउसिंग को आउटर रेस में फिट करके सपोर्ट यानी कि जो पेडेस्टल कैप है उसको नट और बोल्ट से टाइट कर देते हैं। इन आउटर और इनर रेस के बीच में यहाँ पर यहाँ पर शेफ्ट लगा होता है। शेफ्ट के ऊपर हाफ पोर्शन में पहले इनर रेस, उसके बाद क्लैंपिंग रिंग, फिर उसके बाद रोलिंग असेंबली और उसके बाद आउटर रेस को फिट करने के बाद हाउसिंग, आउटर रेस को पहले हाउसिंग में फिट करके तब रोलिंग असेंबली के ऊपर फिट किया जाता है। सबसे लास्ट में ये जो सपोर्ट या पेडेस्टल कैप है उसको इसके ऊपर लगाकर नट और बोल्ट की सहायता से टाइट कर दिया जाता है। तो इस प्रकार से SPLIT BEARING को किसी शाफ्ट के ऊपर फिट करते हैं। इस SPLIT BEARING को पकड़ते समय हमें या फिट करते समय क्या सावधानियाँ या क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए? तो सबसे पहले जब हम बियरिंग को फिट करते हैं तो दोनों भागों को मिलाने वाली रेखा व्यास रेखा पर होनी चाहिए। जो शाफ्ट का एक्सिस है उसका जो व्यास है, मान लीजिए ये शाफ्ट है, इसका अगर ये सेंटर पॉइंट है तो अगर दोनों, मान लीजिए ये इनर रेस, ये दोनों पार्ट हमने इस SPLIT BEARING के इस पे फिक्स किए तो ये जो है लाइन इसका व्यास रेखा यानी कि समांतर होना चाहिए ये दोनों। ये ये जो कॉन्टैक्ट पॉइंट और ये कॉन्टैक्ट पॉइंट सीध में होना चाहिए। मिलाने वाली जो रेखा होती है वो व्यास रेखा पर होनी चाहिए। दूसरा, बाह्य आकृति गोलाकार होना बहुत ज़रूरी है। जब भी हम SPLIT BEARING को फिक्स करते हैं तो जब हम शाफ्ट के ऊपर सबसे पहले इनर रेस को लगाते हैं, इनर रेस को फिट करते समय हमें ध्यान रखना चाहिए कि इनर रेस और शाफ्ट के बीच में कोई गैपिंग ना रहे। यह पूरी तरीके से शाफ्ट के ऊपर, इनर रेस पूरी तरीके से शाफ्ट के ऊपर फिट होनी चाहिए, इनमें गैपिंग नहीं होना चाहिए। दूसरी बात ध्यान में ये रखनी चाहिए कि जब दोनों पार्ट्स को हम फिट करते हैं तो दोनों पार्ट्स की जो कॉन्टैक्ट पॉइंट है, लाइन है, वो सीध में होना चाहिए। ऐसा ना हो कि एक ऊपर का जो बियरिंग है, ऊपर की बियरिंग ये जैसे लगी हुई है, ऊपर का भाग इधर है और नीचे का भाग थोड़ा सा पीछे की तरफ रह गया है, यानी कि लाइनिंग सेम नहीं है। दोनों का जो ज्वाइंट पॉइंट है, वो ज्वाइंट लाइन है, वो एक सीध में होना चाहिए, उससे अलग हटके नहीं होनी चाहिए। तीसरी बात ध्यान में ये रखते हैं कि बियरिंग को फिट करते समय सॉफ्ट हैमर का प्रयोग करना चाहिए, जिसे हम मैलेट बोलते हैं। किसी हार्ड हैमर से उसको ठोकना नहीं चाहिए, वरना बियरिंग ख़राब हो जाएगी। तो इस प्रकार हम बियरिंग को सेट करते समय इन बातों को ध्यान में रखना बहुत ही आवश्यक है। SPLIT BEARING का प्रयोग आजकल बहुत ज़्यादा करते हैं, जहाँ पर ऐसी जगह जहाँ पर शाफ्ट में बियरिंग को पकड़ना, जहाँ पर फिट करना मुश्किल होता है, वहाँ पर हम इजीली फिट करने के लिए और जल्दी फिट करने के लिए SPLIT BEARING को प्रयोग करते हैं, क्योंकि यह दो भाग में बनी होती है, आसानी से इसको हम फिट कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, इंस्पेक्ट भी कर सकते हैं। अगर हमें लगता है कि बियरिंग को चेक करना चाहिए, अभी सही है कि नहीं, खराबी कोई तो नहीं है, तो यह देखने के लिए हम ऊपर के सपोर्ट को खोल देते हैं, नट से टाइट होता है उसको हम खोल देते हैं और उसके बाद में उस उसको खोल करके हम सारे उसके पार्ट्स चेक कर लेते हैं, आउटर रेस और रोलर असेंबली सही है कि नहीं। अगर अगर कुछ भी बदलने के लिए होता है कि यह ठीक नहीं है तो उसे हम रिप्लेस करके दूसरा बियरिंग दूसरा उसकी जगह पार्ट फिट कर देते हैं। तो इस प्रकार SPLIT BEARING को पकड़ते समय यह बातें हमें ध्यान में रखनी होती हैं। SPLIT BEARING की बात करें तो यह सेल्फ अलाइनमेंट ऑप्शन इसमें होता है, फ्लेक्सिबल सीलिंग होती है, इसकी सीलिंग फ्लेक्सिबल होती है, इजी इंटरचेंजेबिलिटी होती है इसमें। अगर कोई पार्ट ख़राब होता है तो हम किसी दूसरे पार्ट से इसको ईजिली इंटरचेंज कर सकते हैं। तो यह इसके उपयोग हो गए या इसके लाभ हो गए SPLIT BEARING के। और SPLIT BEARING की बात की जाए तो इससे ओवरऑल डाउन टाइम कम हो जाता है, यानी कि आपका प्रोडक्शन कार्य रुकेगा नहीं, बाधित नहीं होगा। तो जो मशीन का जितनी देर के लिए बंद रहती है, यानी कि जो डाउन टाइम होता है वो कम हो जाता है, जिससे प्रोडक्शन बढ़ जाता है। इसके लिए ज़्यादा लेबर की आवश्यकता नहीं पड़ती है। यह लागत को कम करता है, SPLIT BEARING लागत को कम करता है तथा इसको फिट करते समय शाफ्ट पर लगे और और सारे कंपोनेंट्स को हटाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। जैसा कि बाकी बियरिंग्स को हटाना होता है, अगर हमें चेंज करना होता है तो उसके ऊपर लगे और भी कंपोनेंट्स को निकालना पड़ता है, क्योंकि वो सॉलिड होती हैं, पूरा सर्कुलर शेप में होती हैं और ये हाफ हाफ पोर्शन करके निकल जाती है, इसलिए हमें और कंपोनेंट्स निकालने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। यह SPLIT BEARING के लाभ हो गए। FIXTURE, FIXTURE एक उत्पादक औजार है जो जॉब को लोकेट करते हुए पकड़ता है। FIXTURE एक उत्पादक औजार है जो जॉब को लोकेट करते हुए पकड़ता है। यह टूल को गाइड नहीं करता है। FIXTURE का काम सिर्फ जॉब को होल्ड करना और लोकेट करना होता है, यह टूल को गाइड नहीं करता है। FIXTURE मशीन टेबल पर नट और बोल्ट की सहायता से हम FIXTURE को फिट कर सकते हैं। ज़्यादातर FIXTURE का प्रयोग lathe machine, drilling machine, shaper, planer, milling machine इत्यादि मशीनों पर किया जाता है। FIXTURE का प्रयोग हम lathe machine, drilling, milling, shaper इत्यादि मशीनों पर कर सकते हैं।
लेथ टर्निंग FIXTURE की बात करें अगर, तो लेथ टर्निंग, लेथ मशीन के हेड स्टॉक पर जॉब को पकड़कर टर्निंग के लिए कुछ विशेष प्रकार के FIXTURE हम प्रयोग कर सकते हैं, जो कि निम्न है। फर्स्ट है थ्री जॉ और फोर जॉ चक, दूसरा कॉलेट, तीसरा फेस प्लेट, चौथा मेंड्रेल और पांचवा मिलिंग वाइस। यह इतने प्रकार के फिक्सचर्स हम लेथ मशीन पर प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें से पहला है थ्री या और फोर जॉ चक। थ्री जॉ और फोर जॉ चक से आप इसका डायग्राम देख सकते हैं। थ्री जॉ मतलब जिसमें तीन जबड़े होते हैं और फोर जॉ जिसमें फोर जॉज यानी कि जबड़े लगे होते हैं। थ्री जॉ चक कास्ट आयरन का बना होता है। इसमें तीन जॉज होते हैं, जो कि अगर हम एक जॉ को घुमाते हैं तो उसके साथ बाकी के दोनों जॉज भी साथ-साथ मूव करते हैं। अगर हम उन्हें खोलेंगे तो बाकी के दोनों जॉज भी साथ में ही खुलेंगे और उन्हें बंद करने पर दोनों जॉज बाकी के साथ में बंद होते हैं। और फोर जॉ चक जो होता है वो भी कास्ट आयरन का बना हुआ गोलाकार आकृति का होता है। इसमें फोर जॉज होते हैं और इस जॉ, इन जॉ, ये दोनों, ये चारों जॉ आपस में स्वतंत्र होते हैं, ये एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं होते हैं कि अगर एक जॉ हम खोलेंगे या बंद करेंगे तो एक ही जॉ खुलेगा। ऐसा नहीं है कि एक जॉ हमने खोला और सारे के जॉ साथ में खुल गए, जबकि थ्री जॉ में एक जॉ के साथ साथ सारे जॉ आपस में खुलते और बंद होते हैं। थ्री जॉ चक को हम सेल्फ सेंटरिंग चक भी कहते हैं। थ्री जॉ चक की अगर बात करें तो इसे हम सेल्फ सेंटरिंग चक भी कहते हैं। इसमें हम राउंड शेप के यानी कि राउंड आकार के सिलेंड्रिकल जॉब को पकड़ते हैं, सिलेंड्रिकल जॉब को पकड़ते हैं और इसमें सेंटर करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। हम जॉब को कसते हैं, ऑटोमेटिक जॉब सेंटर में ही रहता है। जबकि फोर जॉ चक में जॉब को पकड़ने की आवश्यकता पड़ती है, जॉब को सेंटर करने की आवश्यकता पड़ती है, जिसके लिए हम चक की और मार्किंग ब्लॉक का प्रयोग करते हैं। फोर जॉ चक का प्रयोग सिलेंड्रिकल जॉब को पकड़ने के साथ साथ अनियमित आकार के जॉब को पकड़ने के लिए भी किया जाता है, जबकि थ्री जॉ चक का प्रयोग सिलेंड्रिकल जॉब को पकड़ने के लिए किया जाता है। तो इस तरह से हम थ्री जॉ और फोर जॉ चक में जॉब को पकड़कर विभिन्न ऑपरेशंस कर सकते हैं, जैसे कि turning, facing, step turning, drilling, threading इत्यादि ऑपरेशन हम थ्री और फोर जॉ चक में कर सकते हैं। सेकंड है कॉलेट चक। कॉलेट चक यह आपको चित्र में दिख रहा है, यह कॉलेट चक है। कॉलेट चक ये लंबा और आगे से टेपर में होता है। इसके किनारे पर साइड में एक सिरे पर कॉलेट लगा होता है और यह टेपर में होता है। इसका प्रयोग पतले लंबे सिलेंड्रिकल जॉब को पकड़ने के लिए किया जाता है। पतली रॉड को पकड़ने के लिए या पतली लंबी रॉड को सपोर्ट करने या पकड़ने के लिए हम कॉलेट का प्रयोग करते हैं। कॉलेट का प्रयोग पतली जॉब को पकड़ने के लिए किया जाता है। Three jaw and four jaw chuck की बात करें तो यह कास्ट आयरन के बने होते हैं और कॉलेट की बात की जाए तो यह स्प्रिंग स्प्रिंग स्टील का बनाया जाता है, स्प्रिंग स्टील का बना हुआ होता है। थर्ड है face plate. Face plate face plate यह चित्र जो दर्शाया गया है ये फेस प्लेट है। यह भी वृत्ताकार आकार की होती है। इसमें स्लॉट्स कटे होते हैं, आपको दिख रहा होगा बीच में स्लॉट्स कटे हुए हैं। इसमें आयताकार या टी आकार के स्लॉट्स कटे होते हैं और इन स्लॉट्स पर हम जॉब को नट और बोल्ट की सहायता से टाइट करके पकड़ते हैं। फेस प्लेट का प्रयोग विभिन्न आकार के अनियमित आकार के जॉब को पकड़ने के लिए किया जाता है, जिनका आकार निश्चित नहीं होता, अनियमित आकार के जॉब फेस प्लेट पर पकड़े जाते हैं। यह फेस प्लेट भी कास्ट आयरन की बनी होती है। इसका प्रयोग भी हम वर्क या जॉब होल्डिंग डिवाइस के रूप में हम इसे प्रयोग करते हैं। मैंड्रिल, फोर्थ पॉइंट है मैंड्रिल। मैंड्रिल क्या होता है? जब हमें किसी हॉलो रॉड या हॉलो जॉब की टर्निंग या फेसिंग या उस पर कोई और ऑपरेशन करना होता है और उसे पकड़ना होता है तो हम मैंड्रिल का प्रयोग करते हैं। मैंड्रिल चित्र में दर्शाया गया है, ये मैंड्रिल है, यह थोड़ा सा टेपर में होता है, इसके दोनों सिरों में टेपर होता है। One S one is to two thousand का टेपर में बनाया जाता है। इस एंड को लार्ज एंड कहा गया, इसे स्मॉल एंड, और कॉर्नर में फ्लैट मशीन एंड्स दिए होते हैं। इन मैंड्रल को प्रयोग करते समय हम हॉलो जॉब पर इन मैंड्रल को हॉलो जॉब के अंदर इन मैंड्रल को रखते हैं, या इन या आप ऐसे कह सकते हैं कि इन मैंड्रल्स के ऊपर हॉलो जॉब को हम फिट करते हैं। उसके बाद में दोनों सेंटर्स के बीच में दो सेंटर्स लगाए जाते हैं, उनके बीच में इस मैंड्रल को पकड़ा जाता है डॉग कैरियर की सहायता से। उसके बाद में उस हॉलो रॉड या जॉब की टर्निंग या फेसिंग या जो भी हमें ऑपरेशन करना होता है हम करते हैं, टर्निंग फेसिंग करते हैं। तो मैंड्रल का भी प्रयोग हम एक तरीके से वर्क होल्डिंग डिवाइस के रूप में करते हैं। यह जॉब को पकड़ता है और साथ में लोकेट करता है। मैंड्रल की बात की जाए तो मैंड्रल हाई कार्बन स्टील के बनाए जाते हैं और इनका प्रयोग हॉलो जॉब को पकड़ने के लिए करते हैं। Fifth, milling vice. Milling vice क्या है? मिलिंग वाइस आपको चित्र में दिखाया गया है, ये देखिए मिलिंग वाइस है। इसका प्रयोग भी हम जॉब को होल्ड करने के लिए करते हैं, पकड़ने के लिए। इसमें एक हैंडल लगा होता है, एक स्थिर जबड़ा होता है और एक चल जबड़ा होता है, यानी कि वो मूव करता है, मूवेबल। तो इस दोनों जॉब्स के बीच में हम किसी जॉब को पकड़ते हैं और उसको फिट कर देते हैं या होल्ड करता है, जॉब को फिक्स करता है और साथ में फिर हम जब हमें जो भी ऑपरेशन करना होता है वह हम करते हैं इसमें, इसको पकड़ के, इस, इसकी सहायता से जॉब को पकड़ते हैं।
तो ये कुछ विशेष प्रकार के मैंने लेथ मशीन में प्रयोग होने वाले फिक्सचर्स के बारे में बताया है। Three jaw and four jaw chuck, collet, face plate, mandrel और मिलिंग वाइस। FIXTURE के उद्देश्य क्या हैं? FIXTURE हम क्यों प्रयोग करते हैं, उसका क्या उद्देश्य है, अगर इसकी बात की जाए तो बनावट और उत्पादन के कार्यों में FIXTURE बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान देता है। FIXTURE के प्रयोग से समय की बचत होती है, इसके साथ ही इच्छित गुण उचित स्तर के उत्पादन भी प्राप्त होते हैं। FIXTURE निम्नलिखित उद्देश्यों की पूर्ति के लिए प्रयोग किया जाता है। फर्स्ट है विनिमयशील मशीन पुर्जे तैयार करना। विनिमयशील यानी कि इंटरचेंजेबल मशीन, इंटरचेंजेबल। इंटरचेंजेबल का मतलब ये होता है कि यदि हमारा कोई पार्ट खराब हो जाता है और उसे हमें बदलना है तो हम उस दूसरे, उसके तरीके के दूसरे पार्ट को उसकी जगह पर प्रयोग कर सकते हैं और उसे दूसरी जगह प्रयोग कर सकते हैं। विनिमय इंटरचेंजेबल मतलब हम एक पार्ट की जगह दूसरे पार्ट को प्रयोग कर सकते हैं। तो यह विनिमयशील मशीन पुर्जे तैयार करना FIXTURE का उद्देश्य है, क्योंकि FIXTURE जॉब को होल्ड करके रखता है, जॉब हिलने नहीं पाता है तो ऑपरेशन हमारा सुचारू ढंग से हो पाएगा और ऑपरेशन हो पाएगा सही से तो कोई भी एरर नहीं आएगी और जॉब हमारा एक डेफिनेट जो भी साइज़ हमें तैयार करना है उसी साइज़ में बनकर तैयार होगा। नेक्स्ट है भिन्न भिन्न आकार व प्रकार के जॉबों को पकड़ना। अलग अलग आकार के जॉब होते हैं। जब भी हमें किसी प्रोडक्शन यूनिट में हम जाएंगे, हम देखते हैं कि अलग अलग आकार के जॉब हमें पकड़ने होते हैं, तो उनके लिए हम अलग अलग प्रकार के FIXTURE को प्रयोग करके उन जॉब को होल्ड करते हैं। तो अलग अलग आकार और प्रकार के जॉब FIXTURE के द्वारा ही हम पकड़ सकते हैं और उन्हें सही से लोकेट कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट है जॉब को शीघ्र पकड़ना व खोलना। जॉब को पकड़ना व खोलना जल्दी, क्योंकि जब भी हम पहले हम जब भी ऑपरेशन करते थे तो हाथ द्वारा मशीन, हाथ मशीनों का इतना युग नहीं था, तब हम हाथ के द्वारा ही जॉब को बनाते थे, तो उससे हमें बहुत सारी कठिनाइयाँ आती थीं। जॉब को पकड़ना और उसको सही से बनाने में बहुत दिक्कतें आती थीं और इस FIXTURE के प्रयोग से जॉब को हम अतिशीघ्र पकड़ सकते हैं और जल्दी ही उसको खोल भी सकते हैं। जब हमारा कार्य पूर्ण हो जाएगा तो उसके बाद में हम उसको आसानी से डिसेम उसको खोल भी सकते हैं। फोर्थ पॉइंट है जॉब, प्रत्येक जॉब को एक साथ पकड़ना है। FIXTURE की सहायता से हम कई जॉबों को एक साथ में पकड़ सकते हैं। ऐसा नहीं है कि इसके द्वारा हम एक ही जॉब को एक साथ पकड़ेंगे। जटिल आकृति के जॉब को पकड़ना, जटिल जिनकी आकृति जटिल होती है उस टाइप के जॉब को भी हम सुविधापूर्वक पकड़ सकते हैं। सिक्स नंबर है उत्पादन दर में वृद्धि करना। भाई जब जॉब प्रोडक्शन जॉब को सही से होल्ड कर पाएगा FIXTURE तो उत्पादन करने में कोई भी समस्या नहीं आएगी, प्रोडक्शन कार्य सुचारू रूप से संपादित हो पाएगा, जिस कारण उत्पादन दर में वृद्धि होगी। तो ये FIXTURE के उद्देश्य हो गए। FIXTURE के लाभ की बात की जाए तो इन उप, इनके उपयोग से उत्पादन की दर बढ़ती है और समय की बचत होती है।
जॉब को बार बार मापने और मार्किंग की आवश्यकता नहीं पड़ती है। बार बार हमें जॉब की मार्किंग करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अपने जॉब FIXTURE की सहायता से सही से बन पाते हैं। नेक्स्ट है, इनके उपयोग से पुर्जा विनिमयशील बनते हैं, यानी कि इंटरचेंजेबल बनते हैं, उन्हें असेंबल करने में आसानी रहती है। कम कुशल कारीगर भी काम कर सकते हैं। जब हमें FIXTURE का प्रयोग करना होता है तो ज़्यादा कुशल कारीगर की आवश्यकता नहीं होती है, कम कुशल कारीगर भी आसानी से इस पर काम कर सकते हैं, जिससे उत्पादन मूल्य में कमी आती है। इनके प्रयोग से कम समय में और परिशुद्ध उत्पादन हो पाता है, समय की बचत होती है और परिशुद्ध जॉब बन पाता है। इसका प्रयोग से मटेरियल की बचत होती है, क्योंकि मटेरियल ख़राब नहीं होने पाता है, इसलिए मटेरियल की बचत होती है। FIXTURE के प्रयोग से शुद्ध माप शुद्ध माप के जॉब तैयार किए जाते हैं। प्रशिक्षण का सारांश। आज हमने split bearing, bearing, split bearing और SPLIT BEARING के प्रकार, FIXTURE, लेथ टर्निंग FIXTURE और FIXTURE के लाभ, ये इन बातों पर प्रशिक्षण प्रदान किया है। प्रयुक्त संदर्भ मैंने निमीज e book for turner theory तथा basic turner theory Raj and Ranjit से लिया है। आज मैंने आपको SPLIT BEARING तथा FIXTURE के बारे में प्रशिक्षण प्रदान किया है। आशा करती हूँ कि यह प्रशिक्षण आपके भविष्य हेतु मददगार होगा। धन्यवाद।